नमस्ते, मैं Shreyas Badiye आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। जैसे कि हम world history के तीन लेक्चर्स ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं और आज हम फोर्थ लेक्चर पढ़ने वाले हैं। प्रीवियस लेक्चर में आपने ये देखा कि रेनेसांस क्या था। इस लेक्चर में हम देखेंगे कि reformation क्या है। जैसे आपको पता है रेनेसांस और reformation ये ये जो वर्ड्स है, ये जो टर्म्स है, या फिर ये जो भी कंसेप्ट्स है या जो भी सिलेबस के ये पार्ट्स है, इनको काफ़ी बार इसके ऊपर क्वेश्चन आते हैं और काफ़ी बार इनको एक दूसरे से जोड़ा भी जाता है। तो ऐसा क्या डिफरेंस था रेनेसांस में और reformation में, ये आपको आज का लेक्चर देखने के बाद पता चलेगा। इतना बताना चाहूँ कि आज का लेक्चर जब आप देखेंगे तो आपको पता है कि जो चर्चेस के एविल थे वो किस तरह से काम कर रहे थे यूरोप में मिडिवल टाइम पे, बस वही सब चीज़ों से रिलेटेड reformation होगा। तो हम कहेंगे चर्च से रिलेटेड जो था वो reformation था, और सिस्टम से रिलेटेड या जो बाकी चीज़ें थी या मॉडर्न डेवलपमेंट से लिटरेचर, आर्ट्स या पॉलिटिकल सिस्टम में उसे रेनेसांस कहा जाता है। तो चलिए reformation को आज के लेक्चर में डिटेल में पढ़ने की कोशिश करते हैं। सो, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है reformation. तो आइए हम देख लेते हैं सबसे पहले कि आज के लेक्चर में हमें कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करना है। हम reformation में सबसे पहले पढ़ेंगे कि मीनिंग क्या होता है reformation का। उसके बाद जो reformation था उसको दो पार्ट्स में क्लासीफाई किया गया था, वो क्लासिफिकेशन देखेंगे। एक में आता है प्रोटेस्टेंट और दूसरा आता है Catholic Reformation. ये दोनों को हम पढ़ेंगे आगे, प्रोटेस्टेंट को पढ़ेंगे, Catholic Reformation को पढ़ेंगे। उसके अलावा हमें कॉन्सिक्वेंसेस पढ़ने reformation के। इतनी ही चीज़ें हमें reformation में पढ़नी होती है। रेनेसांस जो है वो थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है, reformation थोड़ा छोटा टॉपिक होता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं reformation की। Reformation का जो मीनिंग है वहां से हम पहले शुरुआत करेंगे। मीनिंग जो है reformation का वो ये है, पहले मैं आपको एक सिंपल डेफिनेशन बता देता हूँ, फिर मैं आपको ये एक्सप्लेन कर दूंगा। A sixteenth century religious movement marked ultimately by rejection और modification of some Roman Catholic doctrine and practice and establishment of Protestant churches. ये जो है इसे कहा जाता है reformation. Reformation यानी आप जैसे कि मैंने एक वीडियो भी बनाया था जो चर्च वाला था, वो वीडियो रिफॉर्म जो चर्च हमने देखा था स्टार्टिंग में, या फ्यूडल सिस्टम और चर्च वाला वीडियो, वो यहाँ पे उसकी लिंक दी हुई है, ये लिंक पे क्लिक कीजिएगा और वो वीडियो को देखिएगा, आपको पूरे प्रैक्टिसेस पता चल जाएंगे कि रोमन catholic church क्या करता था, रोमन कैथलिक डॉक्ट्रिन्स क्या थे। इसको कहीं ना कहीं मॉडिफाई करना या इसको रिजेक्ट करना, उसको कहा जाता है reformation. तो चलिए हम सबसे पहले reformation का मीनिंग देख लेते हैं। मीनिंग में जब हम आते हैं तो मैं सबसे पहले आपको एक डेफिनेशन बता देता हूं, फिर मैं आपको ये समझा के दूंगा। तो पहले जैसे आप डेफिनेशन है उसको पढ़ लेते हैं। A sixteenth century religious movement marked ultimately by rejection और modification of some Roman Catholic doctrine, practice and establishment of Protestant churches. तो यहाँ देखिए आपको इस डेफिनेशन में दो तीन चीजें मिल रही है। पहला वर्ड मिल रहा है that is rejection, दूसरा मिल रहा है मॉडिफिकेशन। रिजेक्ट किए गए कुछ चीजें, मॉडिफाई की गई कुछ चीजें। कौन सी चीजें? जो पहले चर्च की चीजें थी, रोमन कैथलिक डॉक्ट्रिन्स जो थे उसको रिजेक्ट किया गया। मैंने आपको पहला जो लेक्चर था उसमें बताया भी था कि चर्च कौन कौन से प्रैक्टिसेस को फॉलो करता था, कौन कौन से रिचुअल्स को फॉलो करता था। जितने भी प्रैक्टिसेस थे, जितने भी रिचुअल्स थे, इसको यहाँ पे रिजेक्ट किया गया, इसको यहाँ पे मॉडिफाई किया गया और उसके साथ साथ जो बनाए गए नए चर्च उसको कहा जाता है प्रोटेस्टेंट चर्चेस। तो रोमन कैथोलिक चर्चेस के जगह प्रोटेस्टेंट चर्चेस देखने मिले। तो ये जो बदलाव था, ये जो चेंजेस आ रहे थे, इसी को reformation कहते हैं। ये याद रखिएगा, एक सिंपल डेफिनेशन है reformation की जो मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस की। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, reformation को और थोड़ा डेप्थ में जाके पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ हमने मीनिंग देखा, अब हम देखते हैं Classification of Reformation. जब reformation के क्लासिफिकेशन में हम आते हैं तो सबसे पहले आपको ये देखने मिलता है कि reformation जो है वो दो पार्ट्स में क्लासिफाई करके पढ़ना होता है। Reformation दो तरह से हुआ। पहला reformation जो था उसको protestant reformation कहा जाता है, दूसरा reformation जो था उसे Catholic Reformation कहा जाता है। हम यहाँ पे प्रोटेस्टेंट और Catholic Reformation इन दोनों के बारे में कुछ आइडिया लेंगे। protestant reformation क्या था, किसने शुरू किया और किस तरह से उसकी शुरुआत हुई, ये पूरी चीजें हमें यहाँ पे पढ़नी है। तो चलिए protestant reformation को पढ़ना शुरू करते हैं। protestant reformation जो था वो अर्ली सिक्सटीन्थ सेंचुरी में हुआ था, सोलहवीं सदी में होता है, वो भी एकदम स्टार्टिंग में, अर्लियर स्टेज पे होता है। तो प्रोटेस्टेंट यहाँ पे नाम, तो अगर आप इस वर्ड को गौर से देखें प्रोटेस्टेंट, तो इसमें आपको दिखता है प्रोटेस्ट। प्रोटेस्ट ये वर्ड से आप देख सकते हैं कि किसी चीज़ों को प्रोटेस्ट करना, वह, वही चीज़ों, वही चीज़ों, यही नाम से बना होगा protestant reformation, ये हम इजीली गेस कर सकते हैं। तो यही है कि प्रोटेस्ट यानी हम कहेंगे किसी चीज़ का बहिष्कार करना, किसी चीज़ को रिजेक्ट करना, किसी चीज़ में reformation लाना, चेंज लाना, ऐसे चीज़ों को protestant reformation कहा जाता है। तो चलिए इसको अब और डिटेल में पढ़ते हैं। protestant reformation, protestant reformation जो था ये एक मूवमेंट थी जो चलाई जा रही थी against the practices and authority of radical Catholic church. आपको ये चीज़ें अच्छे से पता है, catholic church जो था उसकी जो भी रिचुअल्स थे, जो भी प्रैक्टिसेस थे, जो भी एविल्स थे, उसके बारे में आप लोग पहले लेक्चर में पढ़ ही चुके हैं, लेक्चर नंबर वन में। उसमें मैंने पूरे एविल ऑफ चर्चेस डिस्कस किए थे। तो ये लेक्चर में मुझे अभी वो वापस से डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको पता है कि काफ़ी सारी चीज़ों से लोग परेशान हो चुके थे, तो रेडिकल catholic church के इन चीज़ों के कारण यहाँ पे प्रोटेस्टेंटिज्म आता है। So it resulted into Protestantism, है ना। प्रोटेस्टेंटिज्म जो था एंड देयर अपोजिशन, जो भी चीज़ें चल रही है वो, तो प्रोटेस्टेंट लीडर्स जो थे उन्होंने अपने खुद के चर्चेस बनाना शुरू किया। उन्होंने कहा ये जो कैथोलिक चर्चेस है ये कोई करप्ट प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व है और ये बहुत ज़्यादा करप्ट हो गए, हम लोगों को कहीं ना कहीं लूटने के काम कर रहे हैं, तो इनके अलावा हमें अपने अलग चर्चेस यहाँ पे बनाने पड़ेंगे। तो अलग चर्चेस यहाँ पे बनाए गए, उनको प्रोटेस्टेंट चर्च कहा जाता है। तो प्रोटेस्टेंट चर्चेस जो थे वो अलग अलग जगह पे यूरोप में यहाँ पे सेटअप किए गए। यूरोप में जब सेटअप किए जाते हैं अलग अलग प्रोटेस्टेंट चर्च, तो इनका मेन काम यही था कि जो कैथोलिक चर्चेस की करप्ट प्रैक्टिसेस है उसको चेंज करना, उसको बंद करना, उसका प्रोटेस्ट करना और हम लोगों के लिए एक अच्छे से लिबरल से चर्च बनाना जो कि लोगों को फ्रीडम दे सके। अंडर martin luther, अब यहाँ पे martin luther देखे जाते हैं, martin luther एक मॉन्क थे। martin luther नाम के जो मॉन्क थे उन्होंने लेटर ऑफ इंडल्जेंस जो था इसको अपोज किया था। अब लेटर ऑफ इंडल्जेंस क्या होता है ये एक बार मैं आपको बता देता हूँ। वैसे मैं एक बार पहले आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ और चर्च के एविल्स भी आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ।
बट यहाँ पे लेटर ऑफ इंडल्जेंस के बारे में एक और बार आपको आइडिया दे देता हूँ। सो यहाँ अच्छे से समझ लेंगे लेटर ऑफ इंडल्जेंस। अब हम देखते हैं लेटर ऑफ इंडल्जेंस किस तरह के थे। तो ये एक लेटर था जिसको इशू किया जाता था। अब इशू जब किया जाता था तो ये बहुत ही कॉमन एक प्रैक्टिस थी। कब की? तो catholic church के वक्त की ये बहुत कॉमन प्रैक्टिस हुआ करती थी। reformation के पहले Catholic church letter of indulgence लोगों को इशू कराया करता था। ये जो लेटर ऑफ इंडल्जेंस थे इसमें क्या होता था, जब भी आप कन्फेस करने जाते थे, जब भी आप को मैंने आपको जैसे कि पहले लेक्चर में भी बताया कि आपको कन्फेस करने जाना था। कन्फेस किस चीज़ के लिए करोगे आप? कन्फेसिंग करोगे या फिर आपको बताएगा कि आपको कोई गॉडली वर्क करना है, यानी भगवान के लिए आपको कुछ काम करना है, आप गॉडली वर्क करो या फिर आप कन्फेस करो। जब आप कन्फेस कर रहे हो या फिर कोई गॉडली वर्क कर रहे हो तो आपके जो सीन है, आपके जो पाप है, ये खत्म हो जाते थे, ऐसा चर्च दावा करता था। तो ये आपके पाप खत्म हो गए हैं और आपको अपने पाप के लिए पनिशमेंट्स अभी आगे नहीं मिलेगी। तो पनिशमेंट आगे नहीं मिलने वाली थी, ये चीज़ का दावा करने के लिए आपको लेटर ऑफ इंडल्जेंस दिया जाता था। तो letter of indulgence Catholic church देते थे कि आपके पाप धुल चुके हैं, इस तरह की चीज़ें थी। तो लेटर ऑफ इंडल्जेंस जो थे इसको कहीं ना कहीं martin luther ने अपोज किया। उन्होंने कहा कि इस तरह का कोई लेटर ऑफ इंडल्जेंस नहीं होता है। और बाकी जो चर्च के एविल थे, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपको जो भी चीज़ें करनी पड़ती थी आपके लिए वो कंपलसरी करा दी थी चर्च ने, वो सब चीज़ें भी हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं जो भी बुराई आती, जो भी करप्ट प्रैक्टिसेस थी चर्च की, उसको भी martin luther किंग ने पूरी तरह से अपोज किया था। और उन्होंने यही अपोज करते करते एक प्रोटेस्टेंट चर्च बना दिया। प्रोटेस्टेंट चर्च जो बनाया गया था वो जर्मनी में बनाया गया था फ्रॉम 1520 टू 1545 के बीच में, अंडर द किंग सपोर्ट। अब यहाँ पे देखने मिल रहा है कि ये जो किंग है इन्होंने कहीं ना कहीं martin luther को यहाँ पे सपोर्ट किया था कि वो चर्च बना सके, अलग तरह के चर्च बना सके, प्रोटेस्टेंट चर्च बना सके। तो हमारे माइंड में सबसे पहला सवाल यही आ रहा होगा कि आखिरकार किंग ने martin luther को सपोर्ट क्यों किया कि वो catholic church के अलावा प्रोटेस्टेंट चर्च बनाए जो कि अपोज में था catholic church के। उसके पीछे का रीजन जान लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये है martin luther. ये martin luther थे जो एक मॉन्क थे, और ये जो मॉन्क थे इन्होंने ही कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें जो है वो चेंज करने की कोशिश की थी। Letter of indulgence and all, इन सबको अपोज किया था martin luther ने। तो martin luther जो थे उनको किंग का सपोर्ट था। तो सबसे पहला सवाल है कि वाई रूलर सपोर्टेड लूथर। तो martin luther को रूलर सपोर्ट क्यों कर रहे थे? सबसे पहले आपको ये बता दूं, जो German ruler supported Luther due to political reason. सबसे मेन तो यहाँ पे देखने मिलता है वो है कुछ पॉलिटिकल रीजंस। उसके अलावा और भी कुछ रीजन थे। देखिए मैंने जैसे आपको बताया कि पोप जो था, ये पोप की जो अथॉरिटी थी ये बहुत ऊपर तक पहुंच गई थी। मैंने इवन आपको ये भी बताया था जब चर्च पढ़ा रहा था कि पोप जो है ये कहीं ना कहीं रूलर को भी डोमिनेट करता था, यानी रूलर के भी ऊपर पोप पहुंचने लगा। पोप जो होता है, जो क्रिश्चियनिटी में चर्च का हेड होगा, पूरे रिलीजन का हेड माना जाएगा, वो पोप किंग को भी कंट्रोल करता था और किंग को वो बताएगा किंग ने क्या करना चाहिए क्या नहीं। और उसके साथ साथ आप देखोगे कि फ्रीडम उसको होना था ये पोप के अथॉरिटी से। रूलर था कि रूलर को भी ये लग रहा होगा कि भाई मैं भी अपने काम खुद से करूँ, फ्रीली करूँ, मुझे भी फ्रीडम होना अपने डिसीजंस लेने के लिए। और martin luther अगर उस चीज़ के लिए काम कर रहे हैं तो martin luther को मैंने सपोर्ट तो ज़रूर करना चाहिए। तो martin luther को इन्होंने सपोर्ट दिखाया ताकि इस तरह के पोप वाली जो पोस्ट है इसके जगह पे प्रोटेस्टेंट चर्च आ सके, जो कि फ्री थे, जो कि कहते थे कि किंग अपना काम करेगा, हम अपना काम करेंगे, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं जाएगा। और उसके साथ साथ control on wealth of monastery ये भी चाह रहा था। अब जो भी मोनेस्ट्री में पैसा आता था वो पूरे चीज़ों पे कहेंगे कि चर्च का या फिर पोप का कंट्रोल होता था। अब ये चीज़ों के चलते हम कहेंगे कि अब कहीं ना कहीं इतना तो है कि वेल्थ जो आ रही है वो कहीं ना कहीं स्टेट की भी होनी चाहिए। ऐसा तो नहीं है कि पूरी की पूरी चर्च की है और वो करप्ट प्रैक्टिसेस के लिए इसे, इसे कमा रहे हैं। तो ये सब चीज़ों से छुटकारा चाहते थे जर्मन के रूलर्स। ये होने के बाद सुन आफ्टर हम कहेंगे protestant reformation जो है वो पूरे यूरोप में फैलने लगा। जर्मनी से शुरू होता है प्रोटेस्टेंट चर्च का बनना और प्रोटेस्टेंट चर्चेस धीरे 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 पूरे यूरोप में बनने लगे। जब पूरे यूरोप में प्रोटेस्टेंट चर्च बन गए तो हम कहेंगे नेशनलिज्म भी आ चुका था। अब आपको मैंने बताया कि पहले फ्यूडल लॉर्ड्स थे। फ्यूडल लॉर्ड्स जब थे, जब फ्यूडल सिस्टम था, तब लोगों को ये फीलिंग नहीं आती थी कि हमारा एक पूरा नेशन है। उनको लगता था हमारी एक लैंड है, हमारी एक ज़मीन है, उस पर हम काम कर रहे हैं। धीरे धीरे फ्यूडल सिस्टम जाने लगा, किंग जो है वो पावरफुल होने लगा और किंग जब पावरफुल होने लगा तो लोगों को समझने लगा कि हम जहाँ रहते हैं वो तो एक नेशन है। तो यहाँ पे लोगों के अंदर नेशनलिज्म वाली फीलिंग आ गई, उनको पता चल जाता है हम राष्ट्र में रहते हैं तो उनको लगने लगा कि राष्ट्रवाद हमारे अंदर आ चुका है, इस तरह की फीलिंग आने लगी। हम आगे देखेंगे नेशन स्टेट्स किस तरह से डेवलप हुए आगे के लेक्चर्स में। तो यहाँ पे नेशनलिज्म ने बहुत अच्छा रोल प्ले किया था, जैसे कि लोग जो थे वो कहीं ना कहीं चाह रहे थे कि catholic church की जो अथॉरिटी है उससे हम अलग हो जाए, जो कि रोम में है। रोम में catholic church रहे, रोम में अपना काम करें, हम लोगों पे तो अपना डोमिनेशन ना दिखाएं, हम लोगों पे अपना कंट्रोल ना दिखाएं, यही सब चीजें चाह रहे थे लोग भी। ये होने के अलावा इंग्लैंड में अगर हम कहेंगे तो किंग हैरी सेवन जो थे, King Henry seven, he declared himself the head of the church. इतना बड़ा एक इंसिडेंस हुआ था इंग्लैंड में। इंग्लैंड में सीधा किंग हैरी ने बोल दिया कि चर्च का हेड कोई पोप नहीं, कोई नहीं, सब चर्च का हेड जो है वो मैं खुद हूँ, किंग खुद उसका हेड होगा, ये भी यहाँ पे डिक्लेयर किया गया। उसके बाद क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट जो आई थी इंग्लैंड में, उन्होंने she made the church of England the official church by declaring its independence from church in Rome. उन्होंने ये भी बोल दिया कि अभी क्या होता है कि जो पोप होते थे वो रोम में रहते थे, अब पोप वहां से जितने भी चर्चेस है वो पूरे चर्चेस को कहीं ना कहीं कंट्रोल करते थे, जितने भी चर्चेस हैं सभी चर्च को रोम कंट्रोल करता था, चाहे वो किसी भी देश में रहे। क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट ने कह दिया कि ये जो भी चर्चेस हैं हमारे इंग्लैंड के, वो यहाँ से कंट्रोल नहीं होंगे, वो पोप या रोम कंट्रोल नहीं करेगा, हमारे चर्च इंडिपेंडेंटली काम करेंगे हमारे कंट्री में। ये चीजें होने के बाद उन्होंने कहा कि जो reformation के प्रिंसिपल्स बताए जा रहे हैं, लूथर ने जो बताया या फिर प्रोटेस्टेंट्स ने जो बताया, वो हम लोग भी अडॉप्ट करेंगे उनमें से कुछ। तो यहाँ पे ये सब चीजें होने लगी। तो reformation को रूलर्स का सपोर्ट करने का सबसे मेन कारण यही था कि पोप के कंट्रोल से वो फ्री होना चाहते थे। तो ये सब चीजें हमें यहाँ पे पता चलती है। ये पता चलने के बाद अगला सवाल ये उठता है कि इन्होंने काम क्या किए थे, प्रोटेस्टेंट चर्च के ऐसे वर्क्स क्या रहे हैं। तो वर्क्स ऑफ प्रोटेस्टेंट चर्चेस हम यहाँ पे देखते हैं। प्रोटेस्टेंट चर्चेस जो थे, they adopted the use of language spoken by people. पहले जो लैंग्वेज यूज करते थे पहले के टाइम पे वो लैटिन हुआ करती थी। मैं आपको बता भी चुका हूँ कि मिडिवल टाइम पे जो लैंग्वेज यूज होती थी वो लैटिन लैंग्वेज थी, और लैटिन लैंग्वेज कॉमन मासेस तो समझ नहीं पाते थे। अब कॉमन मासेस को समझने के लिए हम कहेंगे कि लैटिन को नहीं समझेंगे, उनको समझने के लिए ऐसी लैंग्वेज होना जो लोग बोलते हैं। अब पहले क्या होता था, चीज़ें लैटिन में लिखी होती थी, लैटिन में लिखने के कारण नॉर्मल लोग समझ नहीं पाते थे। जब वो समझ नहीं पाते थे तो यहाँ पे सवाल ये उठता था कि लिखा क्या है। अब कुछ लोग उसे पढ़ पाते थे जो कि फादर या फिर चर्च से जुड़े हुए लोग थे, और वो लोगों को कुछ भी बताते कि इसमें ऐसी चीज़ें लिखी है, ऐसा लिखा है, जो कि गलत था, और वो लोग अपने पूरे जेब भरने के काम यहाँ कर रहे थे, करप्ट प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व हो चुके थे। तो ये जो प्रोटेस्टेंट थे इन्होंने क्या किया, सबसे पहले उन्होंने चर्च में लैंग्वेज यूज करना जो शुरू किया वो वो लैंग्वेज थी जो नॉर्मल लोग बोल सकते थे, रादर देन एलाइटिस्ट लैटिन, है ना। उसके जगह पे उन्होंने normal language, local language use की। बाइबल जो थी पूरे बाइबल को लोकल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना शुरू कर दिया। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो इंडिया में भी ऐसा ही हुआ था। इंडिया में लैटिन के जगह पे संस्कृत हुआ करती थी, संस्कृत के चलते ऐसे ही सब चीजें हुई थी जो हमने Modern History में भी पढ़ा है, सोशल सॉरी Medieval History में भी पढ़ा है, भक्तिज्म में पढ़ा है। तो आप देख रहे हैं वहाँ पे संस्कृत लैंग्वेज थी, धीरे धीरे लोकल लैंग्वेजेस यूज होना शुरू हुआ, चाहे वो हिंदी हो, चाहे सॉरी वो चाहे वो मराठी हो, चाहे वो तेलुगु हो, है ना। तो संस्कृत के जगह बाकी लैंग्वेजेस भी कहीं ना कहीं यूज करना लोगों ने शुरू किया था। वैसा ही यहाँ पे लैटिन थी, लैटिन को समझने वाले जो इंडिया में क्या था, संस्कृत को समझने वाले जो लोग थे वो प्रिस्टली क्लास, वो फिर यहाँ पे महान लोग बनने लगे धीरे धीरे। वैसे ही यहाँ चर्च का रोल था। सेम चीजें दोनों कंट्री में हो रही थी। तो हर एक देश में ये एक टाइम से सभी देश गुजरे ही है, ये तो समझ जाइएगा। अब ये होने के बाद आपको बता दें, use of local languages further increase the national consciousness. अब लोग लो-, चीजों को पढ़ने लगे, पढ़ने के बाद उनको समझने लगा कि हम सब एक ही जगह के लोग हैं, हम सब एक जैसे लोग हैं, हम सब एक राष्ट्र के लोग हैं। इनके अंदर नेशनल कॉन्शियसनेस बढ़ने लगा। नेशनल कॉन्शियसनेस बढ़ने के कारण रिनेसेंस और reformation अगर दोनों को हम जोड़ दे तो can be said to be a precursor of nationalism in Europe, और इन्हीं के कारण यूरोप में नेशनलिज्म बढ़ा। हमारे आगे के जो टॉपिक्स रहेंगे उसमें हम नेशनलिज्म भी पढ़ने वाले। तो आपको देखने मिल रहा है यहाँ पे कि रिनेसेंस और reformation जो था ये बहुत बड़ा रोल प्ले करके गए नेशनलिज्म बढ़ाने में यूरोप का, और रीजन जो है वो पॉपुलराइज किया गया इस वक्त रादर देन रिलीजन। अब यहाँ पे दो वर्ड आ रहे हैं, रीजन और रिलीजन। अब रीजन और रिलीजन में क्या होता है, रिलीजन में मेनली क्या कहा जा रहा था पहले चर्चेस में कि जो रिलीजन में लिखा है वही आपको करना है, आंख बंद करके उसको फॉलो करोगे, अंधविश्वास, सुपरस्टिशन। यहाँ पे क्या कहा गया, रीजन को देखिए, हर चीज के पीछे का रीजन ढूंढिए, साइंटिफिकली हर चीज को देखिए, रीजन अगर उसके पीछे बराबर होगा तो ही वो चीज को फॉलो कीजिए, otherwise don't follow those things. तो यहाँ पे रीजन जो है उसको कहीं ना कहीं बहुत बड़ा एक वैल्यू मिल रहा था और by seventeen century half of the Europe ने अपने खुद के प्रोटेस्टेंट चर्चेस बना लिए थे। तो इतने बेहतरीन काम कहीं ना कहीं चर्चेस ने किए थे, प्रोटेस्टेंट चर्चेस ने। तो आप देख सकते हैं कि प्रोटेस्टेंट चर्चेस ने करप्ट प्रैक्टिसेस को खत्म करने के साथ साथ लोगों के बीच अवेयरनेस बढ़ाने का या नेशनलिज्म बढ़ाने का या फिर नॉलेज बढ़ाने का एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया था। सो ये प्रोटेस्टेंट चर्चेस के वर्क थे। तो यहाँ पे हमें ये देखने मिलता है कि कैथोलिक protestant reformation किस तरह से हुआ। तो यहाँ पे हमने protestant reformation को कंप्लीट कर लिया। अगला जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा Catholic Reformation. अब इंग्लैंड में क्या होता है, हर जगह कहीं ना कहीं हम ये देख रहे हैं कि प्रोटेस्टेंट चर्चेस बहुत ज्यादा बढ़ने लगे। इस कारण कहीं ना कहीं catholic churches को धोखा लगने लगा। catholic churches को ये लगा कि हम लोग कहीं पूरी तरह खत्म ना हो जाए, तो उन लोगों ने भी reformation शुरू कर दिया। इसको काउंटर reformation भी कहा जाता है। ये लेट सिक्सटीन सेंचुरी में शुरू हुआ। जो प्रोटेस्टेंट के reformation थे वो अर्ली सिक्सटीन सेंचुरी में शुरू हो गए और Catholic Reformation है लेट सिक्सटीन सेंचुरी में शुरू हुए। जब लेट सिक्सटीन सेंचुरी में शुरू होते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले हमें ये देखने मिलता है कि इनका जो डर था कि हम लोग क्योंकि जो चर्चेस या फॉलोअर्स है वो कम होते जा रहे हैं, कहीं कल जाके ऐसा ना हो कि हम पूरी तरह खत्म हो जाए, तो इसी चीज के लिए इन्होंने शुरू कर दिया अपने खुद के reformation. So this was reformation process initiated by Catholic Church in response to the rising popularity of Protestant churches, है ना। तो प्रोटेस्टेंट चर्चेस की पॉपुलैरिटी बढ़ेगी तो आप लोग भी क्या करोगे कि अपने आप को पॉपुलर करना शुरू कर दोगे। स्पेन में अगर देखा गया तो reformers formed organisation of clergymen to work as a soldiers of Jesus. तो इन्होंने खुद को सोल्जर ऑफ जीसस नाम दे दिया। हम जीसस के सोल्जर्स हैं, हम जो हमें हमारी जो भी प्रथाएं है, जो भी रिचुअल्स है या जो भी बाइबल में लिखी हुई चीजें हैं उसको आप चैलेंज कर रहे हो या फिर है ना ये गलत चीजें लोगों तक पहुंचा रहे थे वैसे, बट ये यही कह रहे थे कि हमारे अथॉरिटी को आप चैलेंज कर रहे हो तो हम ऐसा नहीं होने देंगे। तो ये बन जाते हैं कहीं ना कहीं आ, हम कहेंगे कि सोल्जर ऑफ जीसस नाम के ये शुरू कर देते हैं अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन, अपना एक काम यहाँ पे शुरू करते हैं। अब यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है कि आप देख सकते हैं वो है क्लर्जीमैन। अब क्लर्जीमैन का जो मीनिंग है वो भी आपको बता देता हूँ। क्लर्जीमैन एक मेल प्रीस्ट होता है। क्लर्जीमैन यानी मेल प्रीस्ट। अब एक मेल प्रीस्ट होता है या फिर हम कहेंगे क्रिश्चियन चर्च का minister, minister of Christian church, but वो मेल ही रहता था, मिनिस्टर ऑफ क्रिश्चियन चर्च। तो ये हमें देखने मिलती है ये कुछ चीजें। तो ये होता है क्लर्जीमैन। तो क्लर्जीमैन अगर क्या है ये आपको कभी डाउट आ रहा है तो उसका मीनिंग ये है, ये याद रखिएगा। ये होने के साथ साथ अब जो मेंबर्स थे सोल्जर ऑफ जीसस के, उन्होंने अपनी ऑर्गेनाइजेशंस बनाना शुरू किया और वो खुद को जीससियस कहते थे, है ना, जेसीएस कहते थे, जीसीएस।
अब जेसुइट्स कहते थे और उसके साथ साथ वो फ्रांस में चल जाने लगे, हम कहेंगे जर्मनी में जाने लगे और अपने फॉलोअर्स को वापस जीतना उन्होंने शुरू कर दिया। जीतने के साथ साथ उन्होंने एक और टारगेट शुरू कर दिया कि हम मिशनरीज या हमारे जो मिशन है वो इंडिया में भी लेके जाएंगे। और क्रिश्चियन मिशनरीज इंडिया में आई थी, आपने जो पढ़ा था, यहाँ से कनेक्ट हो जाते हो आप इंडिया के हिस्ट्री से। तो यहाँ पे मिशंस आने लगे इंडिया में, चाइना में, अफ्रीका में, अमेरिका में, यहाँ सब जगह पे इन्होंने अपने मिशंस भेजे ताकि क्रिश्चियनिटी को वापस से, कैथलिक क्रिश्चियनिटी जो थी, catholic church जो थे, उनको वापस से उनका डोमिनेशन यहाँ पे सेटअप कर सके। ये सब रिफॉर्म्स को कहा जाता है Catholic Reformation या काउंटर reformation. तो यहाँ पे हमारा काउंटर reformation वाला टॉपिक भी खत्म होता है। तो यहाँ पे हमने Catholic Reformation को कंप्लीट किया। अभी जो आखिरी जो टॉपिक बनता है that is consequences. अब reformation तो काफी अच्छा देखने मिला, तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हुए? इसके कॉन्सिक्वेंसेस जो थे वो सबसे पहले ये था कि after this reformation religions war जो है वो शुरू हो गया। किसके बीच में? तो दो सेक्ट बन चुके थे, एक प्रोटेस्टेंट थे, दूसरे कैथलिक थे। इन दोनों के बीच में हम कहेंगे कि रिलीजन वाला वॉर शुरू हो गया। तो फॉलोअर्स के बीच में बोथ सेक्ट्स और बहुत सारे फॉलोअर्स मारे भी गए दोनों साइड्स में। तो इतना बड़ा एक वॉर था। वॉयलेंस जो था अगेंस्ट प्रोटेस्टेंट्स इन इंग्लैंड, है ना, इंग्लैंड में जो प्रोटेस्टेंट थे उनके खिलाफ ऐसा वॉयलेंस शुरू कर दिया कि उनको अपनी जगह छोड़ के नॉर्थ अमेरिका में सेटल होना पड़ा। सो दे माइग्रेटेड, है ना, वो लोग छोड़ देते अपनी जगह यूरोप को और वो माइग्रेट हो जाते हैं नॉर्थ अमेरिका के तरफ, और वहां पे उन लोगों ने अपनी कॉलोनीज बना दी। यहां से कॉलोनाइजेशन भी शुरू होगा। तो आप देखोगे कि जो यूरोप था, यूरोप से वो लोग नॉर्थ अमेरिका के तरफ माइग्रेट हो गए, क्योंकि इन लोगों को, प्रोटेस्टेंट्स को, कैथलिक वाले जो थे वो कहीं ना कहीं वॉयलेंटली उन पे अटैक करते थे। इन चीज़ों के कारण ये नॉर्थ अमेरिका में आ जाते हैं। हर चीज़ के पीछे, मैंने बताया, हर चीज़ के पीछे हर एक लेक्चर आपको अगले लेक्चर का बैकग्राउंड बना के देता है। तो ये बन रहा है बैकग्राउंड। जैसे पहला लेक्चर जो था चर्च वाला, वो आपको इस लेक्चर का बैकग्राउंड बना के दिया। इसलिए आपको world history के सभी इवेंट्स इतने कनेक्टेड है कि आपको सभी लेक्चर्स देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि यूएसए यहाँ पे बनने लगा धीरे धीरे। अब उसके अलावा हम कहेंगे इंग्लैंड में क्या हुआ, in England due to pro Catholic religious policies, है ना, तो यहाँ पे जो भी पॉलिसी थी कैथलिक लोगों की, उसके चलते जो किंग चार्ल्स फर्स्ट थे, वहां पे हम कहेंगे King Charles first religious violence जो थे is merged into English civil war. अगले लेक्चर्स में हमें पढ़ना इंग्लिश सिविल वॉर। तो धीरे धीरे यही सब वॉयलेंस बदल गया इंग्लिश सिविल वॉर में, जो चला 1642 से 1651 के बीच में। किसके बीच में चला? तो पार्लियामेंटेरियंस के बीच में, पार्लियामेंट को सपोर्ट करने वाले, प्रो मोनार्की को सपोर्ट करने वाले, रॉयलिस्ट को सपोर्ट करने, यानी किंग को सपोर्ट करने वाले एक, दूसरे पार्लियामेंट यानी डेमोक्रेसी को सपोर्ट करने वाले दूसरे। तो गवर्नमेंट किस तरह से होगी, इसके लिए एक वॉर चला था, उसको इंग्लिश सिविल वॉर कहा जाता है। यही वॉयलेंस के आगे आगे चीजें जो बढ़ेगी वो इंग्लिश सिविल वॉर में बदल जाएगी, जो हम आगे पढ़ने वाले हैं। तो आगे के लेक्चर्स में हम इंग्लिश सिविल वॉर और बाकी चीजें पढ़ेंगे। तो इस लेक्चर में हमने जो भी चीजें थी ऑफ reformation, ये पूरी हमने यहाँ पे कंप्लीट कर ली है। उसके साथ साथ आप लोगों का ये जो लेक्चर था, लेक्चर नंबर 4 था, जो कि world history से था।
हम एक एक लेक्चर को कंप्लीट कर रहे हैं, बट आप अगर टाइम पे और बहुत फास्ट मेरे वीडियो चाहते हैं तो वीडियोस को जितना हो सके उतना लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करना मत भूले मेरे चैनल को। बट सब्सक्राइब करने के बाद मेन है कि बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूले, क्योंकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे और नोटिफिकेशन मिलने के कारण आपके लेक्चर्स मिस नहीं होंगे। टाइम पे आपको लेक्चर्स करने मिलेंगे अटेंड और आप लोग अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे अपने एग्जाम्स में। और अपडेट्स चाहते हैं तो आप मुझे Shreyas Badiye और Shreyas Badiye इंटरप्रिटेशन फेसबुक के पेजेस है मेरे, उस पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, उन्हें भी लाइक कर सकते हैं। मेरे बारे में और जानने के लिए आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, Shreyas Badiye the peace lover, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है। आप मुझे मेल भी कर सकते हैं shreyasbadiye@gmail.com पे। सो इसी तरह हम अगले लेक्चर में मिलेंगे, तब तक के लिए आप सब लोग अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए और याद रखिए नॉलेज बांटने से बढ़ता है, तो शेयर करते रहिए जितना हो सके अपने नॉलेज को सभी के साथ और अपना ख्याल रखते चलिए। Take care and have a good day.